हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि जो आपकी मोस्ट अवेटेड वैकेंसीज को बोल सकते हैं ईएसआईसी में जो वैकेंसी आ चुकी है, तो काफ़ी लंबे समय से स्टूडेंट्स को इंतज़ार था इस वैकेंसी का, बहुत से स्टूडेंट्स की वेट कर रहे थे। तो देखिए सबका जो है इंतज़ार ख़त्म हो गया, बहुत ही ज़्यादा मतलब कि हमारे पास तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है बहुत ही अच्छी। और देखिए इसमें सबसे मेन बात तो है मतलब कि 135 लगभग इसमें पोस्ट है, तो पोस्ट भी काफ़ी अच्छी है, बहुत ही हमारे पास बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। लगभग जो मैं आपको बता रही हूँ 135 के आसपास इसमें पोस्ट है, बाकी आप कैलकुलेट कर लेना क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट रीजन वाइज इसमें वैकेंसी आई हुई है। तो अभी हम सारा इसमें देखेंगे कैसे क्या है। ओके, तो देखिए सबसे पहले तो आपने जो है इसमें ये काफ़ी इसका जो लास्ट जो है paper हुआ था 2019 में इसका एग्ज़ाम हुआ था ना ईएसआईसी का, तो काफ़ी लंबे टाइम से इसका वेट था स्टूडेंट्स को, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी आपकी अभी 135 लगभग पोस्ट है। तो इसमें सबसे मेन बात है ये आपकी सेंटर की वैकेंसी है, तो ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स जो है इसके लिए एलिजिबल हैं। ओके, तो आपने बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब कि आर या पार वाला होना चाहिए, इतने अच्छे तरीके से इसकी प्रिपरेशन करनी है ना कि मौका चूकना नहीं चाहिए बस, ठीक है। तो अभी हम ना सारा इसमें देखिए हम जो है ईएसआईसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। ओके, तो इसमें देखिए यहाँ से जो है इसमें ये जो यहाँ पर है देखिए क्लिक here to submit, यहाँ पर ये लिखा हुआ है ना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर रिक्रूटमेंट तो पैरामेडिकल पोस्ट, यहाँ से जो है इसमें एप्लीकेशन अप्लाई करना है। और बाकी देखिए आपको different different region wise vacancies दी हुई है। देखिए ESIC regional office Chennai, ये ये जो है चेन्नई का नोटिफिकेशन खुल के आ जाएगा। ओके, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट देखिए बिहार का दिया हुआ है, चंडीगढ़ पंजाब का, ओके डिफरेंट डिफरेंट इनमें ना जैसे तमिलनाडु में इसमें चार वैकेंसी है और ये बिहार वाला में तो सारा ना आप देख लेना। इसमें सबसे ज़्यादा जो है दिल्ली का जो है ना उसमें सबसे नाइन्टी वन पोस्ट है। ओके, बाकी इसमें अलग अलग में अलग अलग वैकेंसीज है, तो आप इनको देख लेना कहाँ से क्या अप्लाई करना है। देखिए सब में गुजरात में, हिमाचल प्रदेश है ना, जम्मू, अलग अलग। तो हम जो है एक जो नोटिफिकेशन खोल के देख लेते हैं कौन सा, क्योंकि सब में सेम ही है, जो एलिजिबिलिटी है सब कुछ सब में सेम ही लिखा हुआ है, है ना। तो हम जो है ये दिल्ली एनसीआर वाला खोल के देख लेते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पोस्ट इसी में ही है फार्मासिस्ट की। ओके, तो देख लेते हैं इसे। तो देखिए ये हमने जो है दिल्ली वाला जो है नोटिफिकेशन इसमें देखिए, इसमें देखिए recruitment for paramedical post in Delhi NCR. Okay, different different recruitment है। तो हम बात करते हैं हमारे चैनल पर किसकी, फार्मासिस्ट के बारे में, फार्मेसी फार्मासिस्ट की वैकेंसी के बारे में। तो इसमें आप लोग देखिए फार्मासिस्ट की वैकेंसी है नंबर सेवन पे, और फार्मासिस्ट में भी हम बात करेंगे फार्मासिस्ट एलोपैथी की, बाकी आयुर्वेदिक की होम्योपैथिक की भी दी हुई है इसमें। फार्मासिस्ट में फार्मासिस्ट एलोपैथी की देखिए इसमें जो है यू आर जनरल कैटेगरी के लिए थर्टी पोस्ट है, एससी की सेवनटीन है, एसटी की टेन है, ओबीसी की ट्वेंटी सेवन है, ईडब्ल्यूएस की सेवन है और टोटल नाइन्टी वन। देखिए बहुत ही अच्छा नंबर है ये, नाइन्टी वन आप लोगों की पोस्ट है इसमें। तो मेरे हिसाब से तो बहुत ही अच्छी हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है, नाइन्टी वन पोस्ट है दिल्ली एनसीआर में। और देखिए दिल्ली में है तो इसमें आप कहीं से भी आपका कोई भी स्टेट है, महाराष्ट्र से, उड़ीसा से है, तो आप लोग जो है एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो सेंटर की वैकेंसी है तो ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स जो है वो एलिजिबल होते हैं। ओके, तो इसमें हम देख लेते हैं कैसे क्या इसमें आपको एज एज क्या रिक्वायरमेंट है सारी। देखिए जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन में हम लोग देख चलेंगे तो हमारा फार्मासिस्ट कितने नंबर पर था, आ, ये नंबर सिक्स पे था फार्मासिस्ट एलोपैथी, है ना। तो देखिए इसमें देखिए लेवल फाइव का जो आपका पे स्केल रहने वाला है, ओके, और बाकी एज जो है आपकी नोट एक्सीडिंग थर्टी टू। देखिए थर्टी टू ईयर्स से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए, बाकी आपको रिलैक्सेशन जो है मिलेगा, लेकिन जो जनरल वाले हैं उनके लिए है थर्टी टू से ऊपर आपकी एज नहीं होनी चाहिए। ओके, और बाकी डिग्री इन फार्मेसी, अगर आप लोगों ने बी फार्मा किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। Secondary senior secondary with diploma in pharmacy, या फिर आपने डिप्लोमा किया तो भी आप एलिजिबल है। डी फार्मा वाले स्टूडेंट्स भी एलिजिबल है। सबसे मेन बात है आपका रजिस्ट्रेशन आपके पास होना चाहिए। ओके, आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए। देखिए लिखा हुआ है recognise institute qualified registered as pharmacist under pharmacy act. आप कहीं से भी रजिस्टर्ड, ये मैटर नहीं करता, आप किसी भी स्टेट्स के रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट है, बस आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए। ओके, तो देखिए बी फार्मा या D pharma plus registered pharmacist आप लोग होने चाहिए। कोई भी इसमें ऐसा कुछ एक्सपीरियंस वगैरह कुछ मांगा नहीं हुआ है। फ्रेशर कैंडिडेट्स एलिजिबल है। तो मैं आपको बता रही हूँ बहुत ही अच्छा मौका है हमारे पास, और इसके लिए मैं इतनी अच्छे से आपको प्रिपरेशन कराने वाली हूँ ना, बहुत बढ़िया तरीके से। ओके, तो ये हमारा हो गया B pharma D pharma plus हमारा रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। बाकी कुछ इसमें हमारा कुछ इसमें हमें एक्सपीरियंस वगैरह कुछ इसमें रिक्वायरमेंट है नहीं। और बाकी देखिए एज जो है आपको बता दिया है ना, और जो इसमें रिलैक्सेशन का ये कैटेगरी वाइज आप लोग देख लेना, एस सी एस टी को थ्री फाइव ईयर्स का होता है, ओ बी सी का थ्री इयर्स का, बाकी ये सारा आप इसमें जो है रिलैक्सेशन का देख लेना। नोटिफिकेशन है ई एस आई सी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे मिल जाएगा आपको, नहीं तो मैंने जो है ये टेलीग्राम चैनल पे, ये दिल्ली वाला तो है, ये तो टेलीग्राम चैनल पे डाल भी दिया है। और देखिए हाउ टू अप्लाई का लिखा हुआ है, candidate can apply online up to thirty, मतलब थर्टी जो है अक्टूबर तक है ना, thirty ten twenty twenty three, तीस अक्टूबर तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। No other mode of application will be accepted, only apply online ही अप्लाई करना है आपको। ओके, सारा प्रोसीजर है जो ऑनलाइन ही है। Important points to be noted by candidate before applying. Online apply करने से पहले जो जो आपको पॉइंट्स हैं, देखिए सारा का सारा अगर आप खुद से फॉर्म फिलअप करते हैं तो सारा आपने ना अच्छे से एक एक पॉइंट्स को रीड करके उसके बाद फॉर्म फिलअप करना होता है। ओके, तो देखिए before applying online candidate should scan their photograph, scan करना है, सिग्नेचर, बाकी लेफ्ट थंब का इंप्रेशन चाहिएगा, हैंड रिटन डिक्लेरेशन चाहिएगा, ठीक है, सारा सिग्नेचर कैपिटल लेटर्स में विल नॉट बी एक्सेप्टेड लिखा हुआ है। Okay, thumb impression, left thumb impression should be properly scanned and not smudged, ठीक है। तो आप सारा ना इसको अच्छे से मतलब अपना रीड करके और अपना फॉर्म फिलअप करना है। अगर आपको कुछ भी दिक्कत होती है तो आप ना कैफ़े से भी देखिए जाके फॉर्म फिल कर सकते हैं ना, नहीं तो आजकल तो सबको लगभग फॉर्म तो फिल कर ही लेते हैं ना। बाकी detail guideline procedure for application ये सब आपको दिया हुआ है। एप्लीकेशन मतलब इसमें ना पहले रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करना होता है। देखिए कैंडिडेट्स को यहाँ पर जाना है वेबसाइट पे, और जो अप्लाई ऑनलाइन ये अभी मैंने आपको दिखाया था, वहाँ पर आप जब उसको क्लिक करेंगे तो आपको अगर न्यू रजिस्ट्रेशन है तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका जो है फॉर्म भरा जाएगा। ओके, तो इसमें सारा ना आपको अच्छे से समझाया हुआ है, तो आप जो है इसको तो अपना पढ़ के देख ही सकते हैं ना। पेमेंट ऑफ फीस का सारा ये अमाउंट कितनी है, देखिए ये लिखा हुआ है कि जो कैटेगरी है और जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं इन सब के लिए टू फिफ्टी और बाकी जो है फाइव फाइव हंड्रेड रुपीज़ के चार्जेस है। चार्जेस भी कुछ ज़्यादा नहीं है। मोड ऑफ पेमेंट आपको पता है ऑनलाइन, आजकल सब कुछ ये ऑनलाइन ही होता है, तो ऑनलाइन इसमें हो जाएगा। ये लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट स्कैनिंग एंड अपलोडिंग का सारा आप अच्छे से इसको पढ़ लेना, कैसे क्या इसमें लिखा हुआ है, साइज फाइल साइज वगैरह सारा इसमें आपको दिया हुआ है। ओके, बाकी इसमें सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन का लिखा हुआ है कि while applying online application candidate must select the centre in the application. वहाँ पर ना आपको चॉइस मिलेगी तो उसमें ना सेलेक्ट करना है सेंटर को। ओके, जहाँ पर आप एग्जाम देना चाहते हैं, मतलब उसमें सेंटर्स मिलेंगे तो आपको जो आप मतलब खुद के अकॉर्डिंग होता है कि है ना वो दें। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखिए, देखिए देखिए आपका जो phase one scheme of written written examination में देखिए नेम ऑफ टेस्ट, टेक्निकल या प्रोफेशनल जो हमारा नॉलेज है, जो हमारा फार्मेसी का जो पोर्शन है वो हमारा नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और हंड्रेड मार्क्स के होंगे। एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। ओके, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एक एक क्वेश्चंस के लिए हमें स्ट्रगल करना है, एक एक क्वेश्चन के लिए हमें मेहनत करनी है। देखिए पढ़ तो बहुत से लोग रहे हैं, बहुत सारे लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें अपनी प्रिपरेशन जो करनी है बहुत ही अच्छे तरीके से करनी है, क्योंकि हमें तो ये पोस्ट लेनी ही है। ओके, फिफ्टी क्वेश्चंस है, हंड्रेड मार्क्स के हैं, तो हंड्रेड मार्क्स के लिए। और बाकी आपका देखिए जनरल अवेयरनेस के टेन क्वेश्चंस वो टेन मार्क्स के, जनरल इंटेलिजेंस के ट्वेंटी क्वेश्चंस ट्वेंटी मार्क्स के, एरिथमेटिक एबिलिटी के ट्वेंटी क्वेश्चंस ट्वेंटी मार्क्स के हैं। ओके, तो ये आपके जो है टोटल फिफ्टी मार्क्स का आपका जनरल हो गया, हंड्रेड मार्क्स का हमारा जो है हमारा फार्मेसी का पोर्शन हो गया। ओके, टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन है, वन फिफ्टी मार्क्स के हैं और पेपर जो है बाइलिंगुअल होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। ड्यूरेशन आपका सिक्सटी मार्क्स आपको जो है आपके टेक्निकल के लिए मिलेगा और सिक्सटी मार्क्स आपका जो जनरल है उसके लिए मिलेगा। टोटल वन ट्वेंटी मार्क्स का जो आपका पेपर रहने, one twenty minutes sorry okay one twenty minutes का हमारा जो है दो घंटे का ये पेपर रहने वाला है। और नेगेटिव मार्किंग होगी, ध्यान रखना है, point two five one fourth negative marking इसमें रहने वाले, पॉइंट टू फाइव मार्क्स लिखा हुआ है। ओके, तो वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग हो गई।
तो क्वेश्चंस को अटैम्प्ट भी आराम से केयरफुली करना होता है, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, ये नहीं है सारे के सारे कर दिए, है ना। और बाकी आपका क्वालिफाइंग मार्क्स लिखा हुआ है, qualifying marks written online exam will be forty five percent तो है आपकी जनरल के लिए, बाकी फोर्टी परसेंट ओ बी सी, ये सब आप इसको देख लेना, ओके। और जो है phase second scheme of examination, ये टाइपिंग वगैरह ये उनके लिए, ओके। देखिए और जो है इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट नोट, ये सारा ये जो इनकी वेबसाइट है, ओके। तो आप यहाँ पे इसे विजिट करके जो है देख सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और जो है इसमें और, और कुछ है क्या, बस देखिए इस वीडियो में देखिए ये इसमें ये इतना ही लिखा हुआ है, ओके। तो आप जो है इसको अच्छे से चेक करके और जो है इसको अप्लाई करके बाकी जो है फिर इसके लिए क्या करनी है, हमें बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करनी है। देखिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के पास। देखिए ई एस आई सी का जो प्रीवियस paper अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो दो हज़ार उन्नीस में paper हुआ था ई एस आई सी का, है ना। और उससे पहले भी हुए थे दो हज़ार शायद सिक्सटीन वाला paper है ना, I think E S I C का, तो उस, उस टाइम पे दो paper हुए थे दो हज़ार सोलह में, ओके। इसमें दो हज़ार उन्नीस में एक ही paper हुआ था, ओके। तो ये सारे paper मैंने ना चैनल पे अपलोड किए हुए हैं और बाकी और भी अभी वीडियोस लेके आऊँगी, तो बहुत और अभी वीडियोस चैनल पे मैंने बहुत सी डाली भी हुई है। तो इसके लिए जो है आपने बहुत ही अच्छे से अपनी प्रिपरेशन जो है अभी से ही बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट करनी, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं है कि paper बहुत लंबे, मतलब कि इसमें बहुत टाइम नहीं लगेगा। तो आपका जैसे ही मतलब तीस अक्टूबर लास्ट डेट है ना, तो उसके बाद मेरे हिसाब से मतलब कि दो, मतलब एक या दो महीना लगा लीजिए आपका ना एग्ज़ाम की डेट भी नवंबर दिसंबर I think देखिए जनवरी तक मेरे हिसाब से ना इसकी एग्जामिनेशन डेट आपके पास आ जाएगी। तो देखिए इस, इसके लिए आपके पास ये नहीं है कि फॉर्म भर दिया आप एग्ज़ाम की डेट देखेंगे। देखिए इतना वास्ट सिलेबस है, जनरल भी पढ़ना है, फिर फार्मेसी के खुद के हमारे फार्मेसी के कितने सारे सब्जेक्ट होते हैं, एक सब्जेक्ट तो है नहीं कि भाई paper की डेट आई हमारे पास पंद्रह दिन है हम लोग पढ़ लेंगे, कितना सारा सिलेबस होता है, जितना पढ़ लो उतना कम है ना। तो अभी से ही जो आप इसके लिए अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। बाकी मैं भी आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चंस आपके लिए लेके आऊँगी, ओके। तो देखिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो मिला आप लोगों से रिक्वेस्ट कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना, ओके। Thank you.